आज हम सभी भारत और अमेरिका के संबंध के बारे में पढ़ेंगे। Class 12th के पॉलिटिकल साइंस में New Syllabus में इसे जोड़ा गया है, जो आपके एग्जाम के पर्पज से काफी महत्वपूर्ण है। इसलिए आइए जानते हैं भारत और अमेरिका के संबंध कैसे हैं। सबसे पहले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं कि भारत और अमेरिका का संबंध किस प्रकार से अभी देखा जाता है। तो भारत की सोवियत संघ से नजदीकी होने के कारण अमेरिका और भारत के संबंध शुरू से ही खराब रहे हैं। अब यहाँ पे सोवियत संघ की अगर बात की जाए तो आपको पता है कि दुनिया में एक समय दो महाशक्ति हुआ करते थे, एक संयुक्त राज्य अमेरिका और दूसरी तरफ था सोवियत संघ रूस। लेकिन 1991 में इसके विघटन के कारण यह कई अलग अलग देशों में टूट गया था, जिसके बाद सोवियत संघ कमजोर हो गया और संयुक्त राज्य अमेरिका मजबूत हो गया। लेकिन शुरुआत से ही ऐसा देखा जा रहा है कि भारत जो है वो सोवियत संघ के साथ अर्थात रूस के साथ इसकी मैत्रीपूर्ण स्थिति शुरुआत से बनी हुई है, क्योंकि शुरुआत से रूस और भारत दोस्त के रूप में चल रहे हैं। इस तरह से जब आपको पता है कि रूस और अमेरिका के बीच आपस में नहीं पड़ती है, लेकिन भारत के साथ रूस की नजदीकी होने के कारण अमेरिका और भारत के संबंध खराब हैं। 1991 की अगर बात की जाए तो सोवियत संघ के विघटन के बाद भारत और अमेरिका के संबंधों में कुछ सुधार देखने को मिला है और वर्तमान में भारत और अमेरिका के संबंध काफी अच्छे हैं। यहाँ पे समझने योग्य बातें ये है कि किसी भी देश के दूसरे देश के साथ किस प्रकार के संबंध है, ये उस देश के अंदर राजनीति के ऊपर निर्धारित किया जाता है। एग्जाम्पल के लिए, उदाहरण के लिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज से कुछ समय पहले भारत के अंदर जो प्रधानमंत्री हुआ करते थे वो नरेंद्र मोदी नहीं हुआ करते थे, वो कांग्रेस पार्टी के थे या किसी अन्य पार्टी के हुआ करते थे। उनका संबंध किसी और देश के साथ कैसा होगा ये उस समय के वर्तमान राजनीतिक आधार पर निर्भर होता है। लेकिन अभी के समय में अगर बात कर ली जाए अमेरिका के साथ भारत के संबंधों का, तो नरेंद्र मोदी और अभी के वर्तमान जो बाइडेन का संबंध काफी घनिष्ठ है, वो दोनों काफी मित्र के रूप में काम कर रहे हैं और आगे चलकर कई प्रकार के ऐसी परियोजना लाने वाले हैं जिससे भारत और अमेरिका के संबंध और भी ज्यादा मजबूत हो पाएंगे। भारत और अमेरिका के संबंध की विशेषताओं के बारे में जान लेते हैं कि भारत और अमेरिका के संबंध की विशेषताएं क्या है। तो सबसे पहला जो है वो देख लेते हैं कि भारतीय सॉफ्टवेयर निर्यात का 65% अमेरिका को जाता है। भारत जितने भी सॉफ्टवेयर निर्यात करता है उसका 65% अमेरिका को प्राप्त होता है, अमेरिका लेता है 65%। दूसरी तरफ अगर बात करें अमेरिकी कंपनी बोइंग में 35%, 35% कर्मचारी सिर्फ और सिर्फ इंडियन है। आप समझ लीजिए कि अमेरिका का एक ऐसा कंपनी जिसके अंदर 100 में से 35 लोग जो हैं वो भारतीय हैं, भारतीय लोग उस कंपनी को चला रहे हैं। अगला पॉइंट हमारा कहता है 3 लाख से ज्यादा लगभग लगभग 3 लाख से ज्यादा भारतीय सिलिकॉन वैली में कार्यरत हैं। सिलिकॉन वैली एक जगह का नाम है जो अमेरिका का है, उसमें लगभग लगभग 3 लाख लोग भारत के हैं जो वहां पे कार्यरत हैं। कार्यरत करने का मतलब है कि नौकरी कर रहे हैं। अगला पॉइंट हमारा कहता है अमेरिकी कंपनियों में भारतीयों का अत्यधिक योगदान है। अमेरिकी जितनी भी कंपनी है, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूं, वो यूट्यूब हो या गूगल हो, आपको तो पता है ये सारे ब्रांड जो अभी इतने फेमस हैं, इन सभी के जो सीईओ हैं वो कहीं ना कहीं भारत से हैं। आज आपको गूगल के जो सीईओ हैं सुंदरम पिचाई, वो भी भारत से हैं। ट्विटर के कुछ समय पहले तक सीईओ भारत के थे, इंस्टाग्राम के भारत के थे। तो ऐसे बहुत सारे ऐसी अमेरिकन बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जिसमें भारतीयों का योगदान बहुत ज्यादा है और जिनके कारण अमेरिका आज इतनी बड़ी हस्ती बन चुकी है, या फिर कह सकते हैं कि इतनी बड़ा देश, इतना मजबूत देश बन चुका है। सुरक्षा क्षेत्र में सहयोग के बारे में जान लेते हैं कि सुरक्षा मतलब कि अगर एक दूसरे देश को अगर सुरक्षा देना हो तो उस संबंध में कैसे हमारा और भारत और अमेरिका का संबंध अच्छा है। तो अभी के समय में आपने यूक्रेन संकट को देखा होगा। इस यूक्रेन संकट के परिणाम स्वरूप इसके रिजल्ट में चीन के साथ रूस का बढ़ा हुआ रूपरेखा चीन से मुकाबले के लिए केवल रूस पर भरोसा कर सकने की भारत की क्षमता को जटिल बनाता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, समझिए। जैसा कि आप सभी को पता है कि रूस अभी के समय में यूक्रेन पे काफी दिनों से हमला कर रखा है, तो चीन के साथ रूस का बढ़ा हुआ जो संबंध है वो इस बात को बताता है कि सिर्फ और सिर्फ चीन एकमात्र ऐसा देश नहीं है जो रूस के लिए मददगार साबित हो सकता है। अभी के समय में भारत की क्षमता को भी यह देखने के योग्य बनाता है। अभी के समय में आप भारत को भी देख ले तो भारत भी पूरे विश्व के पटल पे मात्र एक ऐसा देश उभरता जा रहा है जो बहुत ही मजबूत है। खासकर जब से देश के अंदर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आगमन हुआ है, पूरे विश्व में भारत के लोगों का इज्जत और भारत का नाम बहुत ही इज्जत से लिया जाता है। इसलिए अन्य सुरक्षा क्षेत्रों में सहयोग जारी रखना दोनों देश के हित में है। तो देख लीजिए यहाँ पे जो समझने योग्य बातें हैं, रूस तो पड़ोसी देश था यूक्रेन का, लेकिन आज जिस तरह से उस पर अटैक कर दिया है तो आगे जाके ये नहीं कहा जा सकता कि भारत भी हमारा सुरक्षित है। मान लीजिए भारत के ऊपर अगर किसी ऐसे ही देश का आक्रमण हो जाए तो उस समय अमेरिका का भी योगदान चाहिए, क्योंकि अमेरिका उस समय भारत की मदद करने के लिए बाध्य होगा। चीनी सेना की बढ़ती अंतरिक्ष क्षमता, जिस तरह से चीन की सेना का अंतरिक्ष में क्षमता बढ़ रहा है, इसको लेकर व्यापक चिंता अमेरिका भारत दोनों के अंदर है, क्योंकि अभी के समय में देखिए तो चीन जो है वो अमेरिका का दुश्मन है और भारत का तो वो पहले से ही दुश्मन है। इस प्रकार के द्विपक्षीय संबंधों में अंतरिक्ष शासन को भी एक प्रमुख विषय बना रहा है, जिस कारण से भारत और अमेरिका दोनों साथ में मिलकर काम कर रहे हैं।